दिल्ली की जनता केवल प्रदूशित हवा ही नहीं बलकि प्रदूशित पानी से भी तरस्त है जी हाँ, ऐसा हम नहीं बलकि केंदर सरकार की ओर से जारी की गए रिपोर्ट कह रही है हाला कि दिल्ली सरकार ने केंद्र सरकार की इस रिपोर्ट को जूठी रिपोर्ट बताया है केंद्रिय मंत्री राम विलास पासवान द्वारा रिपोर्ट जारी करने के बाद ही आप नेताओं ने उनको निशाने पर ले लिया आप प्रवक्ता दिली पांडे ने ट्वीटर पर लिखा कि सर आप मंत्री हैं सिर्फ गंदी सियासत के चलते देश के सामने आपने जूट रखा उन्होंने लिखा कि इसमें एक पते पर रहने वाले दीपक ने कहा कि उसके यहां से कोई सेम्पल ही नहीं लिया गया सिर्फ केजरिवाल सरकार और दिल्ली वालों को बदनाम करने के लिए आप गंद मचा रहे हैं मुई पूर्वी दिल्ली से बीजेपी सांसद और पूर्व क्रिकेटर गौतम गंभीर ने लिखा कि दिल्ली के गंदे पानी की सयूंत जाज के रामविलास पासवान जी के आउफर से केजरिवाल क्यों भाग रहे हैं क्या चुपाना चाहते हैं मुई केंद्रिय मंत्री रामविलास पासवान ने आज ट्विट करते हुए लिखा कि आज सीम अरविंद केजरिवाल जी ने प्रेस कॉन्फरेंस के दोरान अपने पहले के दावे से पलटते हुए कबूल किया कि दिल्ली में गंदे पानी की समस्या है हम भी शुरू से यही कहते आ रहे हैं कि इस पर राजनीति नहीं होनी चाहिए बलकि समस्या को जल से जल दूर करने का प्रयास करें ताकि दिल्ली को साफ पानी मिले पासवान के अलावा केंद्रिय मंत्री डॉक्टर हर्श वर्धन ने भी केजरिवाल सरकार को घेरने में कोई कसर नहीं छोड़ी सर वो कहरें कि जो उसमें एड्रेसेज हैं उसमें पास सौनो सारी दिल्ली के अंदर तो सौ में से जो है अधिकांश लोग जो है उन्होंने बीजेपी को समर्थन किया क्या जो इतनी बड़ी जो रिप्यूटेट एजनसी होती है वो जब सेंपल उठाने के लिए जाती है तो क्या वो यह ढूंडती है कि कौन सा घर किसका है और किसके अंदर पर इतनी बेतुकी और वहयाद बात जो है दिल्ली के मुखमंत्री कर रहे हैं कि मैं समझता हूं कि केंद्रिय मंत्री हर्श वर्धन ने ट्वीटर पर लिखा कि केजरिवाल जी जल बोड के अध्यक्ष हैं उनकी लापरवाही के कारण सेकड़ों बच्चे दूशित पानी से दिल्ली के अस्पतालों में जिन्दगी और मौत से जूज रहे हैं दिल्ली सियम ने BIS जैसी प्रतिष्ठित संस्था को बदनाम किया है लोगों में जूट फैल आया है दिल्ली सियम अपनी इस करनी के लिए जनता से माफी मांगे केंद्रे मंतरी हर्षवर्धन के ट्वीट का जवाब देते हुए मुख्य मंतरी केजरिवाल ने लिखा कि सर आप तो डॉक्टर हैं आप जानते हैं कि ये रिपोर्ट जूटी है राजनीती से प्रेरित है आप जैसे व्यक्ति को ऐसी गंदी राजनीती का हिस्सा नहीं बनन चाहिए जिसके जवाब में हर्षवर्धन ने लिखा कि गंदे पानी की सेउंग्त जाच के पासवान जी के प्रस्ताव पर केजरिवाल जी गंभीरता क्यों नहीं दिखा रहे सेउंग्त जाच के लिए आम आदमी पार्टी सरकार ने जो दो लोग नामित किये हैं उनमें से एक दिनेश मोहनिया जी राजनितिक व्यक्ति हैं जो निश्पक्ष हो सकते हैं लटकाने भटकाने की राजनीत क्यों वहीं ये मुद्दा संसद में भी खूब मुजा संसद में बीजेपी सांसद विजय गोयल ने इस मुद्दे पर केजरिवाल सरकार को खूब खरी खोटी सुनाई दिल्ली में टांस्मिशन में 40% पानी बरबाद हो जाता है दूसरे देशों में ये मैकसिमम सिरफ 15% है इसका कारण लीकेज और चोरी है दिल्ली में मुश्किल से 70% एरिया में पाइपलाइन से 25% एरिया में एक चोथाई में पाइपलाइन ही नहीं है आदे से जादा दिल्ली में से एक प्याई यामी की साथ राक मीटर खराब है अद्यक्ष महोदे बोरिंग बेन पर सरकार खुद जंगे जंगे पर बोरिंग कर रही है तो आम आदमी पार्टी के सांसत संजय सिंग ने मुद्दे पर राजनीति करने का आरोप लगाया उन्होंने दिल्ली प्रदूर्शन को कम करने के लिए अपने सरकार दौरा किये गए कार्यों की भी जानकारी कि दिल्ली में प्रदूसल के दिनों की संख्या में कमी आई है अच्छे और मौडरेट दिनों की संख्या में बृद्धी हुई है और मानी मंत्री जी ने जो रिपोर्ट सदन में रखी है वही रिपोर्ट सुप्रिम पर रखी है वही रिपोर्ट मानी मंत्री जी ने सुप्रि गुरुवार को बीजेपी नेता 500 जगाओं से पानी का सैंपल लेकर सीयम अरविंद केज्रिवाल के घर पर पहुंचे और प्रदर्शन किया प्रदर्शन का नेत्रित तो बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष मनोश्तिवारी कर रहे थे उन्होंने कहा कि लोगों के हाथों में जो पानी है उसे हम सीयम को देने आए हैं अब ये विवाद सुप्रीम कोट तक पहुँच गया है सुप्रीम कोट ने कुल घुलन शील्ट ठोस पदार्थ टीडियस 500 मिलीग्राम प्रति लीटर से कम होने पर आरो के इस्तमाल पर NGT द्वारा प्रतिबंध लगाये जाने पर आरो कमपनियों के संगठन से सरकार के पास जाने को कहा है कोट ने आरो कमपनियों के संगठन को संबंधित सामग्री के साथ मंत्राले से संपर्क करने के लिए 10 दिन का समय दिया है दिल्ली की हवा तो पहले से ही खराब थी अब जनता को पानी भी साफ नहीं मिल पा रहा है एचस न्यूस के लिए राज मिश्रा की रिपोर्ट देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुक खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जोर दबाए साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले